हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कमल जोशी। दोस्तों, आज चेक करेंगे capacitor पैनल में automatic power factor correction panel को किस तरीके से हम लोग मेंटेनेंस करते हैं और कैपेसिटर्स की वैल्यूज़ को और कैपेसिटर अनबैलेंस है उसको किस तरीके से चेक करेंगे, उसके बारे में मैं भी आज मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा और उसके बारे में समझाऊंगा कि किस तरीके से ऑटो मैनुअल में रिलेज काम करती हैं और पावर फैक्टर कनेक्शन पैनल में किस तरीके के प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो हमारा ये capacitor बैंक है, ये जिसकी कैपेसिटी है 350 के वी ए आर। इसकी कैपेसिटी पहले 200 थी, अभी इसकी कैपेसिटी बढ़ गई है क्योंकि लोड हमारा बढ़ गया है तो हमने इसकी कैपेसिटी बढ़ा दी है। तो इसमें यहाँ पर ऑलवेज एक स्पेस होता है जिससे हम कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं। अभी हमारी मशीन रनिंग में नहीं है, प्लांट बंद है, तो हमारा यूनिटी आ रहा है जो एक बहुत ही आइडियल कंडीशन है। तो अभी लोड नहीं है और capacitor बैंक हमारे कुछ ऑन है मैनुअल में, तो उसकी वजह से यहाँ पर ये ए, हमारा पावर फैक्टर यूनिटी आ रहा है। तो पॉइंट नाइन तक हमारा समथिंग रहता है हम प्लांट के साथ में रहने के साथ। प्लांट अगर रनिंग है तो point nine eight, point nine nine हमारा capacitor में पावर फैक्टर रहना चाहिए। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इस पूरे पावर फैक्टर के थोड़ा डिटेल कितना है। इसमें हमारा 350 में 25 के वी आर का, 25 के वी आर का और यहाँ पर 15 के वी आर के एंड 35 के वी आर के और 50 के वी आर के, और इसके नीचे भी हमारा है 50 के वी आर का और हंड्रेड के वी आर का अलग से स्पेस देके हमने यहाँ पर पावर फैक्टर कनेक्शन हमारा पूरा पैनल बैंक है। Capacitor बैंक यहाँ पर हमारे बहुत सारे हैं, तो 350 के वी आर हमारा पूरा टोटल लोड है। तो अभी इसमें मैं आपको एक capacitor बैंक का अंदर से दिखाऊंगा किस तरीके की प्रॉब्लम्स हमारी रहती हैं। जनरली अभी यहाँ पर एक मैंने capacitor बैंक हमारा जो है मैनुअल में किया हुआ है। देखिए वन में होगा तो ऑटो में होगा, टू में होगा तो मैनुअल में है। और वैसे ही मैं ऊपर दिखाना आपको चाहूँगा, ये देखिए वन पे है, ये ऑटो में है, मीन्स हमारा ऑटो में ऑन हो रहा है। और जो हमारा नीचे वाला जो capacitor बैंक है वो ऑटो में ऑन नहीं हो रहा था क्योंकि उसका रिले का जो कॉन्टैक्ट है वो ख़राब हो गया है। मीन्स जो वार कंपनसेटर है ए बी बी का जो आपने देखा रिले, उसका क्या है कॉन्टैक्ट ख़राब हो रहा है। अगर पावर फैक्टर कम हो रहा है तब भी हमारा मैन ऑटो में नहीं ऑन हो रहा है capacitor bank 25 के वी आर का, तो आप समझ लीजिए कि आपका कॉन्टैक्ट ख़राब हो गया है। तो उसके लिए आपको देखना पड़ेगा अंदर। यहाँ पर ये है मेन ब्रेकर 25 के वी आर के लिए, ये जो हैंडल बाहर को निकला हुआ है, उसके साथ में कॉन्टेक्टर और उसके साथ में है कंट्रोल एम सी बी। तो सबसे पहले चेक करने के लिए हमें क्या करना है, ब्रेकर को जब खोलेंगे, ओपन करेंगे तो पहले तो ये हमें इसे बंद करके खोलना है, मींस ब्रेकर ऑफ होना चाहिए। तो अब यहाँ पर एक कॉन्टेक्टर है, ये भी होल्ड नहीं होना चाहिए और सारे कुछ कंडीशन हमारी सही इस मतलब नॉर्मल होनी चाहिए, ऑफ कंडीशन में होनी चाहिए। तो अभी हम यहाँ पर देखते हैं इंडिकेटर्स भी हमारे ऑफ हैं। तो अभी हमको देखना है कि कहीं से सप्लाई वगैरह तो नहीं आ रही है इधर से तो इंश्योर कर लेना है कि कहीं से गलत सप्लाई तो नहीं आ रही है। तो उसके बाद हमको मेन ब्रेकर को ऑन करना है। इस मेन ब्रेकर को ऑन करके हमें देखना है कि वन साइड हमारी सप्लाई आनी चाहिए और वन साइड हमारी सप्लाई आएगी तो उसके बाद हमारा जो दूसरी साइड जो सप्लाई जाएगी वो कॉन्टेक्टर होल्ड होने के बाद जाएगी। और कॉन्टेक्टर होल्ड होगा अगर मैनुअल मोड में है, ये कॉन्टेक्टर होल्ड होगा, अगर ये मैनुअल मोड में है तो हमें, हम पुश बटन से इसे ऑन करवा सकते हैं। अगर ये ऑटो में होगा तो हमारा जो एबीबी का रिले है, power factor correction panel relay है, वो उसके थ्रू ऑन होगा। तो ये जो कंट्रोल एमसीबी है ये हमेशा ऑन होनी चाहिए, चाहे मैनुअल हो या ऑटो। अगर कंट्रोल एमसीबी नहीं ऑन होगी तो ये हमारा capacitor bank ऑन नहीं होगा। तो ये बेसिक यहाँ पर कंट्रोलिंग है। अब बात करते हैं capacitor bank में जो कैपेसिटर यूज किए हुए हैं, capacitor bank जो बना हुआ है, उनको किस तरीके से चेक करेंगे। अभी यहाँ पर हमारा मैंने सप्लाई ऑफ किया हुआ है और अभी मैं आप दिखाऊंगा, इसमें मार्किंग भी की हुई है, एपकॉस का है, यहाँ पर 25 के वी आर का एपकॉस का capacitor है। तो इसका जो लोड रहता है पर फेज़ में एम्पियर के अकॉर्डिंग अगर हम इसे देखेंगे तो रूट थ्री से मल्टीप्लाई होगा तो 1.314 ऐसा कुछ रहता है। तो 25 के वी आर को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे 1.4 से अप्रॉक्सीमेटली लगाएं तो बत्तीस, इकतीस, बत्तीस अप्रॉक्सीमेटली हमारे करंट वैल्यू रहनी चाहिए पर फेज़ में। अभी यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर हमारे capacitor bank अलग अलग 25 K V R, twenty K V R, तो हमारा जो ऊपर मैंने दिखाया था आपको, ये पीछे हमारे capacitor इस तरीके से लगे हुए हैं। दो पेयर में अगर साथ में पैरेलल में लगे हैं तो ये यहाँ पर capacitor, ये देखिए अभी यहाँ पर मैं देख रहा हूँ, अभी यहाँ पर आप क्लैम्प मीटर से यूज कर सकते हैं जनरली। यहाँ पर जीरो करंट है, करंट की वैल्यू जीरो है। आप पर फेज़ में आप लगा के चेक कीजिए और इससे पहले करंट देखें, उससे पहले आपको ये भी इंश्योर कर लेना है कि उसमें वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही है। वोल्टेज हमारी प्रॉपर थ्री फेज़ में है तो 430 वोल्ट हमारा प्रॉपर रहना चाहिए। तो अभी यहाँ पर मैंने ऑफ़ किया हुआ है, तो अभी ब्रेकर को ऑन करता हूँ। तो अब मैं देखता हूँ कि वहाँ पर क्या प्रोसेस है, पीछे capacitor bank में हमारा किस तरीके का जनरली रहता है। Capacitor bank अभी तक बंद था 25 के वी आर का, और भी हमारे ब्रेकर हैं capacitor bank थे वो भी मैंने ऑन कर दिए हैं सारे। तो अभी मैं देख रहा हूँ यहाँ पर कोई भी करंट की वैल्यू नहीं आ रही है, करंट की वैल्यू नहीं आ रही है। तो यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा, दूसरे capacitor में भी देखते हैं। दूसरे capacitor में हमारा 32 एम्पियर हमारा करंट फीड हो रहा है, मीन्स हमारा पर फेज़ हमारा 32 एम्पियर अप्रॉक्सीमेटली जाना चाहिए, थोड़ा कम ज़्यादा होता है, लेकिन अगर एक में बत्तीस आ रहा है और एक में पच्चीस आ रहा है तो हमारा कैपेसिटर अनबैलेंस हो गया है। तो अगर हमारा अनबैलेंस की कंडीशन है तो हमें कैपेसिटर चेंज कर लेना चाहिए। ये थर्टी पॉइंट एट आ रहा है इसमें समथिंग, तो इसे लगभग इकतीस बत्तीस के बीच में है, तो हमारा कैपेसिटर ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें हमारा करंट नहीं फीड हो रहा है। तो इसमें हम मैं देखता हूँ, मुझे लग रहा है इसमें वोल्टेज ही नहीं है, मीन्स वोल्टेज नहीं आ रहा है और अनबैलेंस की कंडीशन में ये आवाज़ भी करते हैं capacitor बैंक। तो अभी यहाँ पर हमारा वोल्टेज भी नहीं आ रहा है और मे बी इसका कनेक्शन हमने काट दिया था पहले, तो वोल्टेज इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि अनबैलेंस हो गया था। और ये देखिए यहाँ पर वोल्टेज हमने निकाल दिया था, इसका टर्मिनल्स हमने निकाल दिए हैं, तो यह अनबैलेंस हो गया था। पर फेज़ में पहले हमें कैपेसिटर को चेक करना है तो पहले वोल्टेज देख लेनी है कि हर फेज़ में वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही है। वोल्टेज को हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। अभी मैं पॉसिबल नहीं है एक हाथ से वोल्टेज दिखा पाना आपको, एक हाथ से कैमरा पकड़ के। तो आप पर फेज़ में वोल्टेज देख लीजिएगा, 430 वोल्ट या जो भी आपके 400 से 430 के बीच में और वोल्टेज रहती है वो होनी चाहिए। और इसके बीच में जब हमको वोल्टेज से इंश्योर हो जाए कि वोल्टेज प्रॉपर आ रही है, तो उसके बाद क्लैम्प मीटर से हमें चेक करना है कि करंट कितनी है। करंट हमारा 25 के वी आर का है तो हमारा इकतीस बत्तीस रहेगा। और मैंने आपको फार्मूला भी बता दिया, जितने भी के वी आर का है उसको 1.4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा करंट की वैल्यू निकल जाएगी। तो उतनी अप्रॉक्सीमेटली हमारी वैल्यू रहनी चाहिए। तो उसके बाद आपको श्योर हो जाएंगे कि कैपेसिटर आपका ठीक है कि नहीं है। तो दोस्तों धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।